मद्परदेश के छतरफुर की बक्सवाह तहसिल के कछार गाउं में बुद्वार देरात अजीबो गरीब घटना घटी यहां एक हैंड पॉंप से पानी और आग एक साथ निकलने लगे इसके बाद इलाके में हरकंप मच गया यह नजारा देखने के लिए लोगों की भीड लग गई लोगों ने तुरंद प्रशासन को सूचना दी प्रशासन की अधिकारियों ने मौके पर जाकर जाच की हालाकि जाच रिपूर्ट आने के बाद ही पता चल सकेगा कि आखिर यह क्या था दूसरी और ग्रामेडों का कहना है कि यह घटना यहां कभी नहीं हुई गाउं में वैसे ही पीने के पानी की किल्लत है उपर से यह हैंड पंप आग उगलने लगा है इस घटना का वीडियो सोशल मेडिया पर अपलोड होते ही वारल हो गया जानकारे के मताबिक हैंड पंप से आग पानी निकलने की घटना जिला मुख्याले से 10 किलो मेटर दूरिस्थित कछार गाब की है कुछ लोग टहलने सडक पर निकले तो देखा कि एक हैंड पंप से पहले आग और फिर पानी निकल रहा है ये नजारा देख उनके होशोड गए ये खबर गाउं में आग की तरह फैल गई लोग हैंड पंप के आसपास जाने से भी डरने लगे इतना ही नहीं लोगों ने तरह तरह की बाते करने शुरू कर दी किसी ने कहा ये चमतकार है तो किसी ने कहा ये घटना रसायनों की वज़ा से हो रही है लोगों ने बताया कि इससे पहले कभी इस गाउं में घटना नहीं घटी इस घटना से सभी हैरान है दोस्तों आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं अपनी राय कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं इस वीडियो में फिलानत नहीं